नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं देश के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 newsnetwork. तो दोस्तों एक बार फिर आपका हमारे चैनल में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों आज की महत्वपूर्ण खबर आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा कर्मी, आंगनबाड़ी बहनें, तमाम जो है कि संविदा पर नियुक्त महिलाओं से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट केंद्र व राज्य सरकारों की तरफ से लेकर हम आए हैं। सारा खबर हम आपको बताएंगे कि आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा कर्मी के वेतन वृद्धि होने में अब जो है कि कितना समय बाकी है और आशा, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका और तमाम महिला कर्मियों का वेतन वृद्धि 18,000 कर उन्हें कर्मचारी भविष्य निधि का लाभ दिए जाने को जो है कि ईपीएफ संगठन के द्वारा लगातार जो है कि प्रयास किया जा रहा है। इस संबंध में जो है कि पूरी जानकारी मुहैया कराएंगे। उससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों आप सभी को पता है कि केंद्र सरकार और राज्य सरकारों के बीच वर्चुअल मीटिंग, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से तमाम चीफ सेक्रेटरी से जो है कि केंद्रीय अपर मुख्य सचिवों ने बात की है और उनसे जो है कि जाना है कि तमाम राज्यों में आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा कर्मियों का वेतन वृद्धि कितना हुआ है और कितना वर्तमान में मिल रहा है तथा किन किन को ईपीएफ कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के माध्यम से जोड़कर उन्हें जो है कि कर्मचारी भविष्य निधि की राशि कटौती की जा रही है, जिस पर राज्य सरकारों के द्वारा बताया गया कि अभी तक प्रत्येक राज्यों में आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका, आशा कर्मियों को जो है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से जोड़ा नहीं गया है और न ही उनके खाते से ईपीएफ की राशि कटौती हो रही है। इस पर केंद्र सरकार ने जब ईपीएफ संगठन, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के मुख्य से अध्यक्ष से बात पत्राचार की वर्चुअल मीटिंग किया और जानकारी प्राप्त की तो कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के अध्यक्ष के द्वारा जो है कि केंद्र सरकार को बताया गया कि तमाम राज्यों में जो है कि वेतन जो है कि उनका स्तर 12,000 से कम होने की वजह से आशा, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका और महिला कर्मियों के जो है कि ईपीएफ कर्मचारी भविष्य निधि की लाभ नहीं दी जा सकती है, जिसकी पूरी जिम्मेवारी जो है कि राज्य सरकारों पर है। और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के द्वारा केंद्र को यह भी प्रस्ताव दिया गया कि इसके जिम्मेवार लोगों को जो है कि चिन्हित कर और उन्हें जो है कि जिम्मेवारी सौंप कर उनके ऊपर जब तक सख्त कानूनी कार्रवाई का प्रावधान केंद्र सरकार नहीं करती है तब तक जो है कि आशा, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका तमाम जो है कि महिला कर्मियों को कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से जोड़ पाना संभव नहीं है। इस पर रुख कड़ा इख्तियार करते हुए जो है कि तमाम राज्य के चीफ सेक्रेटरी को हिदायत देते हुए केंद्र सरकार ने जी हाँ, केंद्र सरकार ने यह जो है कि टाइमलाइन समय सीमा तय करके और निर्धारित टाइमलाइन के अंदर सभी का वेतन वृद्धि करते हुए और उन्हें कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से जोड़कर ईपीएफ का लाभ देने हेतु वेतन बारह हजार से अधिक करने पर केंद्र जो है कि सख्त है। और केंद्र के इस सख्त रवैये की वजह से तमाम राज्यों की सरकारें जो है कि असमंजस की स्थिति में पड़ गई है। झमेला सिर्फ इतना है कि राज्य सरकारें कह रही है कि केंद्र सरकार को केंद्रांश की राशि 50 प्रतिशत से अधिक बढ़ाना चाहिए और हम लोग जो है कि 30 प्रतिशत पच्चीस प्रतिशत राज्य सरकारें देने के लिए तैयार है, किंतु पचहत्तर प्रतिशत जब केंद्र बढ़ाएगा तभी जाकर जो है कि 25 प्रतिशत राज्य बढ़ाने की बात कर रहा है। लेकिन ऐसी परिस्थिति में केंद्र सरकार का कहना है कि 50 प्रतिशत राशि जो है कि राज्य सरकार को देनी ही होगी और 50 प्रतिशत केंद्रांश की राशि केंद्र सरकार बढ़ाएगी। उसके बाद तमाम राज्यों में आशाकर्मी, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिकाओं का जो है कि वेतन वृद्धि हो जाएगा। इस बीच इस मामले में, इस तकरार में जो है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन की एंट्री हो चुकी है और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के नियमों के अनुरूप यदि किसी भी विभाग में विभाग में कार्यालय में या वर्क प्लेस में 500 से अधिक की संख्या में कोई कर्मी कार्य करता है तो उनका कर्मचारी भविष्य निधि की राशि कटौती देश में अनिवार्य है। आपको बताते चले कि दसों लाख से अधिक की संख्या में आशा कर्मी और उतनी ही संख्या में जो है कि एक राज्य में जो है कि आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका और जो है कि तमाम जो है कि मध्यान्ह भोजन रसोईया, एमडीएम रसोईया की संख्या जो है कि है और इन लोगों को अभी तक जो है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से नहीं जोड़ा गया है, न ही इनका जो है कि राशि की कटौती होती है और न ही इनको जो है कि किसी प्रकार का कर्मचारी भविष्य निधि की राशि का लाभ इस परिस्थिति में मिल सकता है। यह जो है कि खुद में एक भयंकर घोटाला है, बहुत बड़ा घोटाला है, बहुत बड़ा अनियमितता है, बहुत बड़ा जो है कि गैरकानूनी कार्य है जो राज्य सरकारें कर रही है अपने रसूख के बल पर। ग्रामीण महिलाओं को, शहरी महिलाओं को, गरीब महिलाओं को जो है कि कम मानदेय देकर उनको जो है कि कम पैसे में जो है कि ज़्यादा वर्क लेने की नीति के तहत आंगनबाड़ी सेविका और सहायिकाओं से कार्य लिया जा रहा है, जो कि नियमों के विपरीत शोषण का कार्य है। इसको लेकर तमाम सुप्रीम कोर्ट के निर्देश और गाइडलाइंस जारी है, किंतु सबकी अवहेलना जो है कि लगातार हो रही है और इसका जब समीक्षा शुरू केंद्र के द्वारा किया गया और जवाब मांगी जा रही है, वर्चुअल मीटिंग्स हो रहा है, जो है कि तमाम तरह के वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग पर निर्देश जारी किए जा रहे हैं, लेकिन धरातल पर अभी भी जो है कि स्थिति वही है। न तो अभी तक आंगनबाड़ी सेविका सहायिका का वेतन बढ़ा है, न ही जो है कि आशाकर्मी और एमडीएम रसोईया के वेतन में वृद्धि का कोई लाभ देखा जा रहा है। तमाम महिलाएं शोषण की शिकार है और हम लगातार अपने चैनल से जो है कि महीनों से आवाज़ उठाते आ रहे हैं और सरकार के सूत्र और सरकारी कर्मी और आला अधिकारी लगातार आश्वासन दे रहे हैं कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा बहनों का वेतन वृद्धि किया जाएगा। लेकिन हमारे सब्सक्राइबर, हमारे व्यूअर और हम यह जानना चाहते हैं कि केंद्र सरकार लगातार जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर रही है, चीफ सेक्रेटरी जो भाग ले रहे हैं, वे जो है कि आश्वासन तो दे रहे हैं। राज्यांश की राशि यदि 50 प्रतिशत कर दी जाती है तो तत्काल प्रभाव से 50 प्रतिशत की वृद्धि करते हुए केंद्र सरकार भी आंगनबाड़ी बहनों का, आंगनबाड़ी सेविका सहायिका बहनों, एमडीएम रसोई आदि के वेतन को 12,000 से अधिक कर देगी और निश्चित तौर पर इनके कर्मचारी भविष्य निधि की राशि की कटौती शुरू हो जाएगा। इससे राज्य सरकारों को क्या दिक्कत है यह समझ से परे है। राज्य सरकारें स्वयं पत्र जारी कर चुकी है कि जो है कि किसी को श्रम कानूनों के अनुसार छह सौ ग्यारह रुपये यानी कि अठारह हजार तीन सौ तीस रुपये प्रति माह से कम नहीं दिया जा सकता है। अब चूंकि केंद्र ने अपना रुख सख्त किया है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का मॉनिटरिंग है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग लगातार हो रहा है, प्रत्येक हफ्ते जो है कि मुख्य सचिवों की चीफ सेक्रेटरी की केंद्र सरकार क्लास ले रही है और चुनाव सर पर है और राज्य सरकारें जो है कि कान में ठंडी जो है कि बस्ती तेल डालकर जो है कि बैठी हुई है। और राज्य सरकारों का कहना है कि यह जो वेतन वृद्धि की प्रक्रिया है यह चुनाव के बाद भी होता रहेगा, लेकिन हमारी जो मांग है वह यह है कि चुनाव के पूर्व क्यों नहीं हो सकता। जब कुछ कर्मियों का हुआ है तो फिर आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा बहनों का मानदेय चुनाव के पूर्व वृद्धि करने में आखिर जो है कि राज्य सरकारों को क्या दिक्कत और परेशानी है, इस सवाल का जवाब राज्य सरकारों को देना चाहिए। और जो है कि केंद्र का तमाम आशाकर्मी, आंगनबाड़ी बहनें, सेविका सहायिकाओं को धन्यवाद देना चाहिए, क्योंकि केंद्र सरकार लगातार जो है कि सख्त रुख सख्त कर इसकी मॉनिटरिंग शुरू कर चुका है और हम जो है कि लगातार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका आशा बहनों की आवाज़ उठा रहे हैं ताकि उनको ईपीएफ कर्मचारी भविष्य निधि संगठन से जोड़ उनको जो है कि तमाम कर्मचारी भविष्य निधि सहित अन्य टीएडीए का लाभ दिया जा सके। तो दोस्तों, हमारी आवाज़ को बुलंद करने के लिए हमारा सपोर्ट कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में महत्वपूर्ण खबरों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार।